पटवाह वेलीज जैसन मेड पैस्थान स्मारक पूरा उसे स्थान दजा प्रातीन बस तो गिने एक सट की दावातीन के अंतगते से लेचेट स्मारक सट शेट के विशेट दिया गया है जो कोई वीश की बसे स्मार्ण की यूरा गया हुआए वीश स्मारण की कर. टुक ऐ lysे कर. ऑक गया हो वीशी स्मारक तोसिता हुआए पहाड़ के साथजूदी साथजूर के साथजूर के साथजूर के अपुछ थाणाब। पटवा हवेली जेशल मेर जान अपन चांसे लगाय के दिता पुछाब तकाई, चोई, कीये, कीये तकाई को टाई बोड़ी कुंदरे में बहुती जेक बोड़ आप प्रेकल आप बानाजर नाप बोड़ी जिंदा हाँ सभी बात है बाहर बाहर जो इसकी कारिगरी की गई है पता नहीं कैसे किस तरह के लोगों ने काम किया है अब के लोग तो करी नहीं सकते हैं 100 साल में भी पांच हवेलियां पटवा लोगों द्वारा बनवाई गई पर लग रहा है कि यह काम लकड़ी पर किया हो लकड़ी से किया है ऐसे पुरा पत्थरों का काम पत्थर से किये हुए काम है दरौजे भी पत्थर से अभी काम इस दर्वाजे पर भी हुआ है, अभी पांच बजे के बाद का समय हवेलियां बंद हो जाती है, अभी टाइम आठ बुजने वाला है, दर्वाजे का काम भी पत्थर से ही हुआ है, यह पत्थर पर ही काम सारा इस हवेलियों का हुआ है, कैसे लोगों ने मिलके यह काम केया होगा, इन पांचों हवेलियों का, यह समझ से बाहर के थी है, सुक्ष्म सिल्प कलाकृतियों के लिए विश्व जुथ्ख्यात, जैसलमेर, स्वान नगरी के सेट स्री गुमान अंजी, बापना पटवा हवेली की बंसावली, प्रताप चंजी बापना, अमर सागर मंदिर के बापना परिवार की बंसावली, हिमत राम जी, जेठ मल जी, नथ मल जी, सागर मल जी और हिमत राम जी के एक, दो, तीर, चार अवलाद हैं, इनके एक केसरी मल जी के दो और सागर मल जी के दो इस तरह से, हवेली के उपर एक ये बोब लगा हुआ है, पतवा हवेली का, पतवा हवेली का, पतवा हवेली का,